नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि और मैं आप लोगों से इस वीडियो में मैक्स लाइफ के saving advantage plan के बारे में बात करने वाला हूं। और ये वीडियो आप लोगों को देखना क्यों जरूरी है और ये प्लान आप लोगों को समझना क्यों जरूरी है, जरा इसको आप लोग समझ लीजिए। जैसे कि अगर आप लोग फिक्स डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट या फिर अगर आप लोग कोई भी पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक के डिपॉजिट स्कीम में पैसा डालते हो तो आप लोगों को कितना benefit मिलता है? ज़्यादा से ज़्यादा छः परसेंट, पाँच परसेंट, चार परसेंट इस समय के प्रेजेंट के इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग। अगर आप लोग पीपीएफ में जाते हो तो 7.1% तक की ब्याज दरें आप लोगों को मिलती हैं। लेकिन मैक्स लाइफ ने अपने इस saving advantage plan को इस तरह से डिजाइन किया है कि आप लोगों को यहाँ पे 8% तक का ब्याज मिल सकता है अगर आप लोग इसके पूरे प्रीमियम को समय से भरते रहते हैं। वो किस तरह से होगा, क्या-क्या चीजें हैं, वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। बाकी ये वीडियो आप लोगों को क्यों देखना चाहिए, अगर आप लोग अल्टरनेटिव चाहते हो कि आप लोग फिक्स डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट या फिर पोस्ट ऑफिस की या फिर कोई भी फलाना ढिमकाना स्कीम से अच्छे रिटर्न आप लोगों को मिल सके और आप लोगों को फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ प्रीमियम, यानी कि आप लोग monthly, quarterly, yearly, half yearly जो भी ऑप्शंस आप लोग चूज करना चाहते हो, अगर आप लोग वन टाइम पेमेंट करना चाहते हो, अगर आप लोग रेगुलर पेमेंट करना चाहते हो, अगर आप लोग लिमिटेड पेमेंट करना चाहते हो, तो ये सब कुछ आप लोगों को पॉलिसी ला करके देती है। इसमें माइनर्स भी आ सकते हैं, यानी कि जो 18 से कम के हैं उनके लिए भी आप लोग ये पॉलिसी ले सकते हो, जो अभी बच्चे जन्मे हैं उनके लिए भी आप लोग पॉलिसी ले सकते हो। तो ये एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है मैक्स लाइफ का saving advantage plan. तो मैं ऑफिशियल एडवाइजर हूं आईआरडीए अप्रूव्ड मैक्स लाइफ का, तो आप लोग मुझसे ये प्लान भी बाय कर सकते हो। ये नीचे जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है इस पे आप लोग मैसेज कीजिएगा अगर आप लोग ये प्लान लेने में इंटरेस्टेड हो। बाकी मैं आप लोगों को पूरे इलस्ट्रेशन में एग्जाम्पल के थ्रू एक एक डिटेल बताऊंगा कि सरेंडर benefit किस तरह से मिलता है, मैच्योरिटी benefit किस तरह से मिलता है, डेथ benefit किस तरह से मिलता है। एक चीज और मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूंगा, जैसे कि 1 लाख रुपए आप लोग फिक्स डिपॉजिट या फिर कोई भी स्मॉल सेविंग स्कीम में डालते हो आप लोग, तो आप लोगों को इंटरेस्ट के साथ वो पैसा मिलेगा। जैसे कि एक साल में आपने छह हजार रुपए कमाए, छह परसेंट के हिसाब से एक लाख छह हजार। अगर डेथ हो जाती है पॉलिसी होल्डर की या फिर जिसने भी इन्वेस्टमेंट करा है तो उसके नॉमिनी को एक लाख छह हजार मिल गया। वहीं पे दोस्तों अगर आप लोग यही पॉलिसी को बाय करते हो, एक तो आप लोगों को अच्छा ब्याज मिलेगा यहाँ पे 8% तक ही कैलकुलेशन पे, प्लस 5.5% का एक्स्ट्रा, वो आप लोगों को इलस्ट्रेशन में समझ में आएगा। और साथ ही अगर डिमाइज हो जाती है तो पॉलिसी होल्डर की फैमिली को या फिर नॉमिनी को 11 लाख से लेकर के 14 लाख रुपए तक के benefit मिल सकते हैं। तो देखिए जहां पे आप लोगों की फैमिली को आप लोगों के ना होने के बाद केवल एक लाख छह हजार मिल रहा था, वहीं पे वो 1 लाख से बढ़ करके 11 लाख से 14 लाख हो गया। तो थोड़ा सा ट्रिकली सोच करके अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट करते हो, बेहतर ऑप्शंस आप लोगों के पास है, तो आप लोगों को वहीं पर जाना चाहिए। तो ये प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सभी के साथ शेयर कीजिएगा, सभी के पास ये प्लान जरूर होना चाहिए। तो चलिए चलते हैं हम अपने डायरेक्टली कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे आप लोगों को मैं सब कुछ इलस्ट्रेशन डिटेल में समझा सकूं।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि मैक्स लाइफ की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। आप लोग फिलहाल मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट पे लाने का मकसद एक था कि आप लोग अपनी एलिजिबिलिटी समझ सको। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी को आप लोगों को मैं दिखा देना चाहता हूँ। Age of the life insured at entry age on last birthday. तो सिंगल पे के लिए आठ साल, लिमिटेड या फिर रेगुलर पे के लिए जीरो ईयर से लेकर के 91 days at the time of applying for this plan. ठीक है, where the life insured is a minor in such a case the proposer should be either parent or legal guardian and must have insurable interest on the life of the minor. The risk coverage is, यानी कि आप लोगों को कहने का मतलब है कि या तो गार्जियन होने चाहिए या फिर कोई भी लीगल पेरेंट्स होने चाहिए जो कि उसकी कस्टडी लेकर के रखे हों। मैक्सिमम की बात करते हैं तो सिंगल पे के लिए 65 ईयर्स, लिमिटेड के लिए 60 ईयर है, रेगुलर पे के लिए 45 ईयर्स है। जरा सिंगल, लिमिटेड और रेगुलर को समझ लीजिए। सिंगल में क्या होगा कि इस प्लान में आप लोग केवल एक बार प्रीमियम भरेंगे और आप लोग जितने समय के लिए पॉलिसी को चूज करते हैं उतने समय तक आप लोगों को कवर मिलेगा और आप लोगों का पैसा कमा करके देगा। लिमिटेड पे के लिए क्या होगा कि आप लोग चूज करते हो, जैसे कि आप लोगों को पॉलिसी टर्म लेनी है पंद्रह सालों के लिए, लेकिन आप लोग चाहते हो कि आप लोग केवल प्रीमियम पांच साल तक भरो। हो सकता है कि आप लोगों को जितना इसमें इन्वेस्ट करना है उतना पैसा एक साथ ना हो, तो आप लोग लिमिटेड पे को चूज करते हो जो कि पांच साल छह साल आप लोगों के अकॉर्डिंग जो भी चूज करते हो, तो वो जो एज होगी वो मैक्सिमम साठ साल की होगी। ठीक है, साठ साल के हैं तो आप लोग लिमिटेड पे को चूज कर सकते हैं मैक्सिमम वालों के लिए। रेगुलर पे के लिए यानी कि थ्रू आउट द पॉलिसी, जैसे कि आप लोगों ने पॉलिसी टर्म 25 सालों की चूज करी, बीस सालों की चूज करी, तो आप लोग 20 सालों तक रेगुलर अपनी प्रीमियम पे करना चाहते हो तो रेगुलर पे में आप लोग आ सकते हो, जो कि मैक्सिमम एज 45 इयर्स की होगी। तो ये एक छोटी सी एलिजिबिलिटी थी जो आप लोग समझिएगा। और maturity age of the life insured, age as on last birthday, तो मिनिमम जो एज होनी चाहिए अगर पॉलिसी की मैच्योरिटी लेनी है तो 18 साल होनी चाहिए। ठीक है, नाबालिग की मैच्योरिटी नहीं होगी, ध्यान ये रखिएगा। मैक्सिमम के लिए सिंगल पे में मैक्सिमम जो जाएगा 75 इयर्स तक की, लिमिटेड के लिए 80 इयर्स तक की, रेगुलर पे में 65 इयर्स तक की। ये छोटी सी एलिजिबिलिटी की क्राइटेरिया थे जो मैंने आप लोगों को दिखाए हैं। बाकी इलस्ट्रेशन में हम लोग जाते हैं, मैंने अपना नाम लिखा है रवि और मैंने एज सेलेक्ट करी है 25 इयर्स और हमारा जो प्रोडक्ट है वो मैक्स लाइफ का saving advantage plan है। ये आप लोगों को नहीं दिखेगा क्योंकि ये एडवाइजर का पोर्टल होता है जो, जो कि अपने कस्टमर्स को या फिर कह लीजिए जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ ये उनके लिए होता है। तो ये आप लोगों को एक प्लस बेनिफिट मिल रहा है कि एक्यूरेट जो आप लोगों को अलग वेबसाइट्स वगैरह पे जाकर के कैलकुलेट करते हो उससे ज़्यादा एक्यूरेट आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एडवाइजर पोर्टल है, मैक्स लाइफ का ऑफिशियल है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो P C max life insurance dot com slash product. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आ गया है हमारा मैक्स लाइफ का saving advantage plan. तो हमने क्या किया है कि इसमें लिमिटेड पे चूज करा है। रेगुलर में आप लोग क्या करोगे कि रेगुलर जब तक आप लोगों की पॉलिसी टर्म होगी आप लोग चूज कर सकते हो। यहाँ पे देख रहे हो कि 20 साल तक हमें चाहिए तो पॉलिसी टर्म भी हमारी 20 साल की हो जाएगी, जैसा कि आप लोग देख रहे हो पॉलिसी टर्म भी 20 साल की हो गई, ठीक है। सिंगल में क्या कर रहे हो कि सिंगल में एक बार हम प्रीमियम भरेंगे, यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, ये मैं दिखा रहा हूँ कि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। और पॉलिसी टर्म आप लोगों को यहाँ पे मैक्सिमम 10 साल की मिलेगी अगर आप लोग सिंगल को चूज करते हो। हम लोग लिमिटेड में चूज करते हैं क्योंकि यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी अच्छे तरीके से, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो मान लीजिए हम पाँच साल के लिए चूज करते हैं कि हम प्रीमियम पाँच साल के लिए डालेंगे, अगर हम छः साल चूज करते हैं तो उसी तरह से हमारा पॉलिसी टर्म भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए 10 साल से शुरू है, मैं पॉलिसी टर्म को 10 साल, 11 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल, 5 साल के प्रीमियम टर्म में चूज करता हूँ। अगर मैं 5 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म चूज करता हूँ तो मैं मैक्सिमम 30 साल तक कवर ले सकता हूँ, ठीक है। 30 साल तक यानी कि पॉलिसी के होने के बाद से, यानी कि अगर आप लोग 25 साल में ले रहे हो तो पॉलिसी आप लोगों की 55 साल तक आप लोगों को कवर दे सकती है, ठीक है। उसी तरह से अगर आप लोग 6 साल में जाते हो तो यहाँ पे देख सकते हो कि 11 साल से लेकर के 30 साल तक। तो इस तरह से आप लोग चूज करते हो। तो मैं 5 साल एक मोटा मोटी आप लोगों को समझाने के लिए चूज कर रहा हूँ। और जो प्रीमियम है वो मैं चूज करता हूँ पॉलिसी टर्म के लिए 10 में चूज किया है। प्रीमियम मोड जो मैंने चूज करा है, पेमेंट मोड, वो एनुअल चूज करा है। इसमें देखिए सेमी एनुअल भी चूज कर सकते हैं, क्वार्टरली, मंथली, यानी कि ये छमाही है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बोनसेस वाले को चूज करते हैं, इसको हम लोग रहने देते हैं। जैसे कि प्रीमियम सॉल्यूशन लेना है हमें कि कितना प्रीमियम वगैरह भरना है, तो वो सारी चीज़ें हमें यहाँ से करनी है, तो उतना हमें पंचड़ा नहीं जाना है, हमें बिल्कुल एग्जैक्ट और बिल्कुल सिंपल रखना है, ठीक है। तो 1 लाख रुपए हम यहाँ पे डाल रहे हैं। बाकी एडिशनल benefit लेना चाहते हैं तो एक्सीडेंटल डेथ कवर लेंगे आप लोगों को तो यहाँ पे मिलेगा। तो बाई चांस अगर डिमाइज हो जाती है एक्सीडेंट्स वगैरह से तो यहाँ पे आप लोगों को एक्स्ट्रा कवरेज मिलेंगे। टर्म प्लस अगर आप लोग इसके साथ बाई करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे ले सकते हो। तो यहाँ पे क्या होगा कि प्रीमियम आप लोगों की बढ़ जाएगी, तो इसको भी हम लोग रहने देते हैं। अगर आप लोग लेना चाहते होंगे तो दे देंगे, इसमें साथ में ही आप लोग मैसेज करना, मैं आप लोगों को दे दूंगा रजिस्ट्रेशन में। फिर हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। तो नेक्स्ट करके आप लोग देख रहे हैं कि एक मोटा मोटी प्लान आप लोगों का दिखा दिया है। बाकी हम लोग आगे इलिस्ट्रेशन एक आएगा उसमें और समझेंगे। इसको जरा समझ लीजिए क्योंकि ये काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहता है जब लोग प्रीमियम पे करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये तुम पैसा खा रहे हो भाई, साढ़े चार हजार रुपये मैंने 1 लाख की पॉलिसी ली है, तुम क्यों साढ़े चार हजार रुपये एक्स्ट्रा ले रहे हो। तो देखिए ये कंपनी लेती है और ये जीएसटी होता है आपका, ठीक है। तो 1 लाख का अगर आप लोग प्रीमियम भर रहे हो तो आप लोगों को साढ़े चार परसेंट की पहले साल में जीएसटी देनी पड़ेगी। वहीं पे जब आप लोगों का रिन्यूअल होगा प्रीमियम, यानी कि दूसरे साल से जब प्रीमियम भरना स्टार्ट करेंगे तो 2.25 की हो जाएगी, यानी कि आप लोगों का 1 लाख पे 2.25% तक का प्रीमियम पे जीएसटी लगेगा 2.25% की, ठीक है।
तो ये जो आप लोगों का पूरा प्रीमियम हो जाएगा दो एक लाख दो हजार दो सौ पचास रुपए, ये आप लोगों का पूरा मिला करके होगा। तो ये जो गारंटीड benefit आपको इस पॉलिसी में मिल रहा है पांच लाख चौवालीस हजार रुपए, यानी कि आप लोग कह सकते हो कि पांच लाख पैंतालीस हजार के आसपास आप लोगों को मिल रहा है, ठीक है। गारंटीड benefit जरा ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद आप लोगों को total benefit payable guaranteed plus non guaranteed. अब नॉन गारंटीड में लोग यहाँ पे कंफ्यूज जाते हैं कि भैया ये कंपनी देगी कि नहीं देगी, तो ये देखिए ये पूरा आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप लोगों को ये चाहिए तो आप लोगों को अपने प्रीमियम को भरना पड़ेगा समय से, ठीक है। अगर आप लोग समय से प्रीमियम भरते हो तो आप लोगों को जो मैच्योरिटी benefit मिलेगा वो आठ परसेंट मिलेगा, यानी कि दसवें साल में आपको आठ परसेंट की मैच्योरिटी benefit के साथ सात लाख सत्तावन हजार रुपए मिलेंगे। इसके साथ और भी कुछ मिलेगा, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूं, पूरे कैलकुलेशन के साथ में दिखाऊंगा, ठीक है। और अगर आप लोग कोई भी प्रीमियम मिस करते हो तो आप लोगों का जो मैच्योरिटी होगा वो चार परसेंट पे कैलकुलेट होगा, जो कि छह लाख एक हजार तीन सौ सैंतीस रुपए होते हैं। जैसे कि आप लोग सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हो, अब मान लो कि आपके पास कभी पैसा नहीं हुआ तो आपने क्या करा कि इसका प्रीमियम नहीं भरा, और वही पैसे अगर आप लोग सेविंग अकाउंट में रखते हो तो दो से तीन परसेंट का ब्याज मिलता। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर आप लोग अपना पैसा, अपना प्रीमियम नहीं भरते हो इसमें, तो भी आप लोगों को चार परसेंट तक का ब्याज मिलता रहेगा आप लोगों ने जो भी यहाँ पे पैसा डाल रखा है। अब जरा इसका हम लोग पूरा इलस्ट्रेशन देखते हैं कि थ्रू आउट द पॉलिसी आप लोग के साथ क्या-क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे पॉलिसी डिटेल में अगर आप लोग जाएंगे, यहाँ पे देखिए तो सम एश्योर्ड क्या है आप लोगों का तीन लाख पंचानवे हजार, अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो तो इसको जरा आप लोग नोट करके रख लीजिएगा, ठीक है। तीन लाख पंचानवे हजार नौ सौ तिरानवे रुपए, इसको जरा नोट करके रखिएगा। और sum assured on death at inception of the policy ग्यारह लाख रुपए, ठीक है। ये डेथ benefit है पॉलिसी होल्डर की, यानी कि नॉमिनी को क्लेम मिलेगा ये। अब यहाँ पे देखिए आप लोगों के जीएसटी प्लान दिए, बेस प्लान है वो एक लाख का आपने लिया है, ठीक है। आपकी जो फर्स्ट ईयर की जीएसटी लग रही है वो 4.5% लग रही है, जो कि आप लोगों का टोटल इंस्टॉलमेंट पहले साल का एक लाख चार हजार पांच सौ रुपए, दूसरे साल का एक लाख दो हजार दो सौ पचास जो मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। इसको जरा समझिए, यहीं पे पूरी गणित है और इसी को आप लोग समझ गए तो पॉलिसी को पूरे अच्छे तरीके से आप लोग समझ गए और आप लोग समझ गए कि आप लोगों को पैसों के साथ अभी क्या करना है, क्या आप लोगों को फिक्स डिपॉजिट अभी भी करानी है, रिकरिंग डिपॉजिट अभी भी करानी है, या फिर आपका पैसा यहाँ पर डालना है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप लोग एक लाख रुपए डालते हैं तो गारंटीड benefit में आपको क्या मिलता है, इक्कीस हजार सात सौ अस्सी रुपए। अब जो मैंने आप लोगों को कहा कि इसको नोट करके रखिएगा, तो इसको नोट करने के लिए इसलिए मैंने कहा, मैं यहाँ पे कैलकुलेटर खोल करके दिखाता हूं। तीन लाख पंचानवे हजार नौ सौ तिरानवे रुपए, ठीक है। ये आप लोगों का सम एश्योर्ड है। तो सम एश्योर्ड का 5.5% ठीक है, आप लोगों को मिलता है थ्रू आउट जो भी आप लोगों ने पॉलिसी टर्म चूज करा है, पॉलिसी पेइंग टर्म चूज करा है उसमें, यानी कि इक्कीस हजार सात सौ नवासी रुपए। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो यही 5.5% इक्कीस हजार सात सौ अस्सी रुपए आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जो कि प्रीमियम पेइंग टर्म जो पांच साल तक आपने चूज किया है थ्रू आउट। देखिए one two three four five into five कर दें तो ये जो आप लोगों का एडिशनल benefit है एक लाख आठ हजार आठ सौ अंठानवे रुपए, ठीक है। इसको जरा आप लोग रखिए ध्यान में, हम लोग इसको आगे कैलकुलेट भी करेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं तो आप लोगों को डेथ benefit मिल रही है ग्यारह लाख रुपए, गारंटीड है ये, ठीक है। गारंटीड में ग्यारह लाख रुपए थ्रू आउट द पॉलिसी मिल रही है। सरेंडर benefit आप लोगों का दूसरे साल से स्टार्ट होता है। अगर आप लोगों को पॉलिसी सरेंडर करनी है तो सत्तर हजार छह सौ अड़तालीस रुपए आप लोगों को गारंटीड में मिल जाएगा, ठीक है। मैच्योरिटी benefit आप लोगों का जो फोर परसेंट एट परसेंट में है वो सरेंडर वैल्यू के साथ कैलकुलेट नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। बाकी अगर आप लोग चल करके नौवें साल में सरेंडर करते हैं तो आप लोगों को five point four seven lakh rupees तक का मिलेगा। यहाँ पे देखिए मैच्योरिटी benefit में आप लोगों को जो गारंटीड नॉन गारंटीड फोर और एट परसेंट वाले में है कुछ भी नहीं यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देखिएगा ये वाले लाइन पे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो ध्यान रखिएगा, आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है कि किस तरह से सरेंडर वैल्यू आ रही है। मैं जो आप लोगों को लेकर के जाना चाहता हूं यहाँ पे देखिए, आप लोग अगर लेकर के जाते हो थ्रू आउट द पॉलिसी तो आप लोगों को पूरा जो डेथ benefit मिलेगा 14.22 लाख मिलेगा, ठीक है। अगर लास्ट ईयर तक में अगर पॉलिसी होल्डर की मान लीजिए सातवें या फिर आठवें या फिर नौवें या फिर दसवें साल में हो गई तो 12 से लेकर के 14 लाख रुपए तक की, यानी कि थ्रू आउट द पॉलिसी 11 लाख से लेकर के 14 लाख तक का डेथ benefit मिलता है। अगर वो पॉलिसी लंबे समय तक होल्ड करके रखते हैं, यानी कि मैच्योरिटी के जितने पास बढ़ते जाएंगे उतनी ज़्यादा आप लोगों की डेथ benefit भी बढ़ती जाएंगी, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। तो ये बिल्कुल एक्यूरेट है, जैसा आप लोगों को दिख रहा है वैसा ही आप लोगों को पॉलिसी में भी benefit मिलेगा। तो जो मैंने आप लोग कहा कि आप लोग ये वाला अमाउंट ध्यान में रखिएगा, तो ये जो आप लोगों को मैच्योरिटी benefit मिल रही है, ठीक है, सात लाख संतावन हजार रुपए, तो इसको भी आप लोग इसके साथ जोड़ दीजिए, सात लाख संतावन हजार आठ सौ चौसठ रुपए, ठीक है। तो आप लोगों को जो पॉलिसी का पूरा benefit मैच्योरिटी पर मिलेगा आठ लाख छाछठ हजार सात सौ बासठ रुपए, यानी कि आप कह सकते हो कि आठ लाख सड़सठ हजार का आप लोगों को पॉलिसी benefit मिल रहा है। आप लोगों को, आप लोगों ने केवल पांच साल तक प्रीमियम पे किया एक एक लाख रुपए, और आप लोगों को आठ लाख छाछठ हजार सात सौ बासठ रुपए तो मिल ही रहा है। साथ में अगर आप लोगों के साथ बीच में कुछ हो जाता है तो आप लोगों की फैमिली को अच्छा खासा कवर भी मिलेगा, जो आप लोगों की फिक्स डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट या फिर पोस्ट ऑफिस की कोई भी स्कीम नहीं दे सकती हैं, और उनसे बेहतर return भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है इस पॉलिसी में।
तो कोई क्वेश्चन हो तो बताइएगा, क्योंकि मेरा थोड़ा सा गला सूख रहा है, तो बाकी और कुछ समझाने को है भी नहीं यहाँ पे। आप लोग आइए, आप लोग व्हाट्सएप पे भी मुझे मैसेज कीजिए अपनी एज के साथ, कितना प्रीमियम पे करना चाहते हैं, इसमें रेगुलर लेना चाहते हैं, लिमिटेड लेना चाहते हैं या फिर सिंगल लेना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे बता सकते हैं, मैं आप लोगों को पॉलिसी दे सकता हूं। थोड़ा बहुत आप लोगों को benefit भी मैं दे दूंगा। आप लोग मैसेज करेंगे तो वहां पे हम लोग पर्सनली आपस में बात करके डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो नीचे जो व्हाट्सअप नंबर आप लोगों को दिख रहा है उसको आप लोग सेव कर लीजिए मेरे नाम से और मुझे अपने नाम के साथ मैसेज कीजिएगा, जिससे कि मैं आप लोगों का नाम सेव कर सकूं, जिससे कि हम लोगों का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बनता रहे एक दूसरे के साथ।
तो दोस्तों ये तो रही पूरी पॉलिसी की डिटेल जो मैंने आप लोगों को समझाई है। I hope कि मैंने अपनी तरफ से 100% दिया, आप लोगों को पूरे अच्छे तरीके से समझ में आया। अब कोई भी कंफ्यूजन हो, क्वेश्चन हो तो नीचे जो व्हाट्सअप नंबर दिया है यहाँ पे आप लोग पूछ लीजिएगा। अगर ये पॉलिसी को बाई करना चाहते हैं तो हाईली रिकमेंड करता हूँ कि इस व्हाट्सअप नंबर पे कॉन्टेक्ट कीजिए, आप लोगों को एक्स्ट्रा benefit भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में भी छोड़ सकते हैं, आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी आकर के जुड़ सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो महिलाएं होती हैं वो अपने पर्सनल व्हाट्सएप नहीं शेयर करना चाहती हैं किसी के साथ, तो वो डायरेक्टली मुझे आकर के इंस्टाग्राम पे भी कांटेक्ट कर सकती हैं, वहाँ भी हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं। अगर आप लोगों का ट्रस्ट मैं जीत पाता हूँ तो आप लोग मुझे पर्सनल व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अब क्या करना है आप लोगों को, अगर क्वेश्चन हो तो ये कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो इसी तरह से मैं आप लोगों को हर रोज मिलता रहूंगा इसी तरह की कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस के साथ। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।